सो हाय एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Hemant Tech में। तो दोस्तों, Rooter App के तरफ से अपने मोनेटाइजेशन journey को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट किया गया है। इस अपडेट से आप में से कुछ लोगों के लिए ये जो अपडेट है गुड हो सकता है और आप में से कुछ लोगों के लिए ये जो अपडेट है बैड हो सकता है। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने पिछले वीक वीडियो बनाया था करंट स्टेटस को लेकर, जिसमें आप लोगों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि हमारे Rooter App के प्रोफाइल पे सेकंड स्टेप पे करंट स्टेटस शो हो रहा है, हमारा फीडबैक हट गया, तो क्या हमारा Rooter App मोनेटाइज हुआ या नहीं हुआ। इस प्रकार के आप में से बहुत सारे लोगों को कमेंट था। और दोस्तों, मैंने उस वीडियो में आप लोगों को बताया था कि आपका जो करंट वाला स्टेटस है ये अपडेट होगा, ये आने वाले कुछ दिनों में जो है इसे अपडेट कर दिया जाएगा। तो आप लोग इसमें डेली लाइव स्ट्रीम करिए, जब तक आपका कंप्लीट नहीं हो जाता है तब तक आपको डेली लाइव स्ट्रीम करना है। इस प्रकार के मैं आप लोगों को सजेशन भी दिया था। तो दोस्तों, उसी मोनेटाइजेशन journey को लेकर Rooter App ने एक नया अपडेट लॉन्च किया है। तो चलिए वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि ये जो अपडेट है किन किन लोगों के लिए गुड अपडेट है और किन किन लोगों के लिए बैड अपडेट है। तो वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा, तब जाके आपको समझ में आएगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर देना। तो चलिए टाइम न वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बातों को ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। तो जैसे कि मैंने पिछले वीक वीडियो बनाया था करंट स्टेटस को लेकर, और उसमें मैं आप लोगों को सजेशन दिया था कि यदि आपके प्रोफाइल का 21 डे हट गया है, आपके प्रोफाइल पे करंट स्टेटस शो हो रहा है, तो आपको अच्छे से उसमें लाइव स्ट्रीम करना है, डेली लाइव स्ट्रीम करना है। जब तक आपका प्रोफाइल कंप्लीट नहीं हो जाता है तीनों स्टेप, तब तक आपको उसमें लाइव स्ट्रीम करना है। और आप में से बहुत सारे लोगों को first payment रिसीव हुआ था, लेकिन उनका जो प्रोफाइल का सेकंड ऑप्शन में करंट स्टेटस शो हो रहा था, उनका प्रोफाइल पूरी तरीके से मोनेटाइज नहीं हुआ था। तो दोस्तों, जो Rooter App का तरफ से अपडेट आया है, मोनेटाइजेशन वाला जो अपडेट आया है, आपके सेकंड स्टेप को लेकर ही आया है, आपके मोनेटाइजेशन journey को लेकर ही आया है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको जो है गुड अपडेट बताता हूँ कि Rooter App की तरफ से क्या गुड अपडेट लाया गया है। तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों को Rooter App की तरफ से पेमेंट रिसीव हुआ था और आप में से कुछ लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बताए थे, साथ में स्क्रीनशॉट भी भेजे थे कि सर हमारे Rooter App के सेकंड स्टेप पे करंट स्टेटस शो रहा है और हमें जो है इतना पेमेंट रिसीव हुआ है। तो मैं उन लोगों को एक ही सजेशन दिया था कि आपको पेमेंट भी रिसीव हुआ है और साथ में आपको जो Rooter App का प्रोफाइल है वो करंट स्टेटस में है, तो आप इसमें बिना रुके बिना स्किप किए आप लाइव स्ट्रीम करते जाइए और कुछ दिनों में आपका जो Rooter App का प्रोफाइल है हंड्रेड परसेंट मोनेटाइज हो जाएगा। तो दोस्तों, जिन लोगों को मैंने सजेशन दिया था वो लोग जो उसमें रेगुलर लाइव स्ट्रीम करे हैं, उन लोगों का प्रोफाइल आज के डेट पे कंप्लीट मोनेटाइज हो गया है और उनको फर्स्ट वीक का पेमेंट भी मिल गया है। और दोस्तों, उन लोगों का प्रोफाइल इस बार के अपडेट में जो है पूरी तरीके से कंप्लीट मोनेटाइज हो गया है।
तो दोस्तों ये जो अपडेट है उन लोगों के लिए बेनिफिट हो रहा है जो लोग इस पे सही तरीके से लाइव स्ट्रीम करे हैं, जिनके प्रोफाइल में कुछ दिन पहले करंट स्टेटस हो रहा था, अभी के डेट पे उनके प्रोफाइल पे कंप्लीट मोनेटाइज हो गया है। अब आगे जितना वो लाइव स्ट्रीम करेंगे उतना ज़्यादा उनका पेमेंट मिलेगा, जितना ज़्यादा उसका व्यूज़ आएगा उतना ज़्यादा उसका जो पेमेंट होगा वो इंक्रीज होता जाएगा। तो दोस्तों इस बार का जो गुड अपडेट है ये उन्हीं पे अप्लाई होता है जो लोग इस पे सही तरीके से लाइव स्ट्रीम करे हैं, अच्छे से लाइव स्ट्रीम करे हैं, बिना स्किप लाइव स्ट्रीम करे हैं। और दोस्तों जिन लोगों के प्रोफाइल अच्छे से मोनेटाइज हो गया है, तीनों स्टेप कंप्लीट कंप्लीट मोनेटाइज हो गया है, उनको अब कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ लाइव स्ट्रीम करो, जितना ज़्यादा आप लाइव स्ट्रीम करोगे उसी हिसाब से आपका पेमेंट मिलेगा। अब दोस्तों चलिए बैड अपडेट के बारे में बात करते हैं कि किन किन लोगों के लिए ये जो अपडेट है बैड हो गया, उनको जो है इस अपडेट से मज़ा नहीं आया है। तो दोस्तों ये जो अपडेट है उन्हीं के ऊपर जो है अप्लाई हुआ है जिनका प्रोफाइल कुछ दिन पहले करंट स्टेटस में था, लेकिन अभी के डेट पे फिर से उनका प्रोफाइल पे 21 डे का फीडबैक दे दिया है। अब ये 21 डे का फीडबैक क्यों दिया गया है? तो दोस्तों ये जो है आप लोग इसमें सही तरीके से लाइव स्ट्रीम नहीं किए होंगे, आपने एक शेड्यूल पे लाइव स्ट्रीम नहीं करे होंगे, आप में से कुछ लोग सुबह लाइव स्ट्रीम करे होंगे, कुछ दोपहर में, कुछ रात में, इस प्रकार से आप लोगों ने लाइव स्ट्रीम करे होंगे। इसी कारण से फिर से Rooter App की तरफ से आपके प्रोफाइल को 21 डे का फीडबैक दे दिया है। यदि दोस्तों जिस दिन से आपके Rooter App के सेकंड ऑप्शन पे करंट स्टेटस अपडेट हुआ था उसी दिन से आप सही तरीके से लाइव स्ट्रीम करते, एक ही शेड्यूल पे लाइव स्ट्रीम करते, तो अभी के डेट पे आपका Rooter App पूरी तरीके से मोनेटाइज हो जाता, साथ में आज के डेट पे आपको पेमेंट भी रिसीव हो जाता। लेकिन दोस्तों आपका जो प्रोफाइल मोनेटाइज नहीं हुआ है तो इसी कारण से नहीं हुआ है कि, कि जब Rooter App ने आपका प्रोफाइल को रिव्यू किया तो वहां पर जो है कुछ आप में कमियां देखा गया, कुछ आपके लाइव स्ट्रीम पे कमी उनको महसूस हुई, उसी कारण से फिर से आपको इक्कीस डे का फीडबैक दे दिया गया है। तो दोस्तों आप Rooter App पे लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं तो आप सही से इसमें लाइव स्ट्रीम करो, शेड्यूल से लाइव स्ट्रीम करो, डेली लाइव स्ट्रीम करो, उसके बाद आपके प्रोफाइल पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, आपका जो प्रोफाइल है हंड्रेड परसेंट मोनेटाइज हो जाएगा और आगे चल के आप इससे अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। तो दोस्तों Rooter App में इस बार जो अपडेट आया है मोनेटाइजेशन journey को लेकर, वो यही अपडेट है कि कुछ लोगों के प्रोफाइल पे फिर से इक्कीस डे का फीडबैक दे दिया है और कुछ लोगों के प्रोफाइल को 100% मोनेटाइज करने के बाद उनको पेमेंट भी रिसीव करा दिया गया है। तो दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि किन किन के Rooter App का प्रोफाइल 100% मोनेटाइज हो गया है और किन किन के Rooter App के प्रोफाइल पे फिर से 21 डे का फीडबैक आ गया है। और जिनके भी Rooter App के प्रोफाइल पे 21 डे का फीडबैक आया है तो आप घबराइए मत, आप अच्छे से लाइव स्ट्रीम करोगे तो आपका जो प्रोफाइल है 100% मोनेटाइज हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे आप लोगों से यही अपडेट शेयर करनी थी। सो दोस्तों आप सभी को मेरा इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा होगा, समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर जाना और जो भी लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, साथ में बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए इस चैनल पे हेल्पफुल वीडियो लाता रहता हूं और आगे लाता रहूँगा। तो इसी साथ चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।